नमस्कार दोस्तों, मैं भुवन भंडारी Candlestick Analysis में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम इस शॉर्ट वीडियो में keltner channel को यूज करके बाइनरी ट्रेड करने का सबसे बेस्ट तरीका सीखेंगे। keltner channel एक बहुत ही पावरफुल बुलिंजर बैंड जैसा ही टेक्निकल indicator है और binary trading में इसे सही तरीके से यूज करने पर बुलिंजर बैंड से ज़्यादा सक्सेस रेट देता है। तो आज हम वही सही तरीके से बाइनरी ऑप्शन ट्रेड करना सीखेंगे। ये keltner channel मैंने यहाँ पर लगाया है, ये आप अपने बाइनरी platform पर भी लगा सकते हैं, लेकिन वहाँ पर उतना एक्यूरेट सिग्नल्स नहीं बनेंगे। ये आप ट्राई भी कीजिएगा। ये जितना यहाँ रियल चार्ट पर बनते हैं, रियल लाइफ चार्ट पर, आप ये simply easy trading tips dot com पर जाइएगा। जाने के बाद यहाँ लाइव चार्ट होगा, इसको क्लिक कीजिएगा तो ये चार्ट ओपन हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पर ये कैंडल क्लोजिंग टाइम ना दिखे तो यहाँ पर राइट क्लिक कीजिएगा। ये देखिए, राइट क्लिक करने के बाद काउंटडाउन टू बार क्लोज ये आ जाएगा। इसको क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर कैंडल क्लोजिंग टाइमिंग यहाँ आपको नज़र आ जाएगा। मोबाइल से भी आप कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ इंडिकेटर पर जाना है। जाने के बाद केल्टनर लिखना है, K E L T N E R. Keltner लिखने के बाद आपको यहाँ पर केल्टनर चैनल्स आ जाएगा, इसको क्लिक कीजिएगा तो ये लग जाएगा। ये बाय डिफ़ॉल्ट पीरियड का है, इसको कोई भी छेड़खानी नहीं करना है। ये 20 पीरियड का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज होता है keltner channel पर, और उसके ऊपर एक बैंड होता है और उसके नीचे एक बैंड होता है जो टू ए टी आर का होता है। एवरेज ट्रू रेंज यहाँ से टू ए टी आर ऊपर ये बैंड होता है, यहाँ से इस प्राइस से टू ए टी आर नीचे ये लोअर बैंड होता है। तो अब हम आज का स्ट्रैटेजी समझते हैं। आज का स्ट्रैटेजी के लिए बहुत ही सिंपल है। ये बीच वाला जो लाइन है, बीच वाला लाइन से अगर ऊपर यहाँ पर देखिए अभी एक सिग्नल बना था, मिनिमम दो ग्रीन कैंडल्स और मैक्सिमम चार ग्रीन कैंडल्स, इसको टच करने के बाद देखिए यहाँ पर टच किया, एक दो तीन चार, मैक्सिमम चार ग्रीन कैंडल्स, मिनिमम दो ग्रीन कैंडल्स, बीच में रेड अन्य डोजी जैसा वैसा नहीं होना चाहिए, क्लियर दो ग्रीन कैंडल्स होना चाहिए या चार ग्रीन कैंडल्स होना चाहिए। उसके बाद वहां पर टच करना चाहिए अपर बैंड को। यहाँ पर टच किया, टच करके यहाँ पर रिवर्सल कैंडलस्टिक बनना चाहिए। जैसे यहाँ बेरिश एंगल्फिंग बना, यहाँ पर शूटिंग स्टार बना, बेरिश एंगल्फिंग, शूटिंग स्टार या हैंगिंग मैन, ऐसा हैंगिंग मैन होता है, ये यहाँ पर बनना चाहिए। मिनिमम दो और मैक्सिमम चार ग्रीन कैंडल्स के बाद या तो आपको ये बनना चाहिए, शूटिंग स्टार बनना चाहिए। परफेक्ट परफेक्ट पैटर्न्स कैसे होते हैं, मैंने इसी चैनल पर दो तीन वीडियोज पैटर्न्स पर बनाया है। ये मिनिमम स्क्वायर का होना चाहिए, ऊपर नीचे लेग्स कितने होने चाहिए, ये सारा मैंने डिटेल में वहाँ बताया है। ये ऐसा होना चाहिए परफेक्ट, या फिर बेरिश एंगल्फिंग होना चाहिए एवरेज, बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए, या ऐसा हैंगिंग मैन यहाँ पर ऊपर लेग होकर यहाँ पर बनता है या यहाँ पर बनता है तो उसके बाद हम नेक्स्ट कैंडल के लिए फाइव मिनट्स टाइम फ्रेम का ये चार्ट देखना है। शुरू में आपको पाँच मिनट्स के लिए नेक्स्ट कैंडल के लिए हम यहाँ पर डाउन करेंगे, ये सिग्नल हुआ। इसी तरह से ये आप कंप्यूटर से देखते हैं तो यहाँ कर्सर रखने के बाद इस तरह डाउन एरो करते जाएंगे तो आपको दिख जाएगा। मोबाइल से देखते हैं तो आप डेस्कटॉप मोड कीजिएगा, उसके बाद आपको ये यहाँ पर ये दिखेगा। अगर ये हाइड होगा तो इसको क्लिक कीजिएगा, ये वॉच लिस्ट दिखेगा। टॉप 28 करेंसी पेयर सारे मेजर और माइनर्स हैं जिस पर हमें बाइनरी ट्रेड करना चाहिए वो रखा है। ये आप वहाँ से भी देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर भी ये देखिए हैंगिंग मैन का सिग्नल, मैंने बोला एक बेरिश एंगल्फिंग जो यहाँ हमने केट जेपीवाई पर देखा, बेरिश एंगल्फिंग देखा, शूटिंग स्टार देखा, और तीसरा कंडीशन है हैंगिंग मैन का। और ये हैंगिंग मैन का कैसा होना चाहिए, मिनिमम चार कैंडल्स के बाद ये बनना चाहिए या दो कैंडल्स के बाद बड़े बनते हैं तो दो के बाद यहाँ पर या ऊपर क्लोज होना चाहिए ग्रीन कैंडल, या इसमें टकराकर उसके बाद ये बनना चाहिए हैंगिंग मैन। हैंगिंग मैन का लेग देखना है, लेग उससे पहले वाला ग्रीन कैंडल का जो लो है उससे नीचे आना चाहिए, बिल्कुल नीचे आया था तो ये एक परफेक्ट सिग्नल था। इससे नेक्स्ट कैंडल के लिए हम यहाँ पर लोअर करेंगे। इस तरह से जहाँ जहाँ सिग्नल बनता है उसी तरह चेक करते रहना है और जहाँ सिग्नल बनेगा वहाँ पर ट्रेड लगाना है। ये हम एक बाई का भी सिग्नल देख लेते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर ये थोड़ा बड़ा था, बड़ा नहीं होना चाहिए, मैंने कैंडलस्टिक पैटर्न एवरेज होना चाहिए ये बोला है, मैंने वीडियो भी बनाया है इस पर। ये देखिए मिनिमम यहाँ पर दो चाहिए हमें, कितना है ये टच करने के बाद, ये बीच वाला लाइन को टच करके एक दो तीन चार, जहाँ से टच करके नीचे आया है उसको गिनिए, एक दो तीन चार, ठीक है। पाँच होता तो नहीं होता, क्योंकि ये पाँच होता तो ये भी यहाँ पर रेड बनता। ये बार बार इस तरह धकेलते जाएंगे तो ये क्या होगा, ये डाउन ट्रेंड का संकेत होगा। है तो डाउन ट्रेंड ही है, लेकिन शुरू में ही पहला कैंडल ऊपर से आकर पहला कैंडल टकराने के बाद यहाँ पर रिवर्सल बनता है तो बहुत अच्छा है, नहीं तो सेकेंड में बनना चाहिए, वो आप छोड़ दीजिए। ये मिडिल बैंड को टच करने के बाद दो से चार रेड कैंडल्स के अंदर यहाँ पर रिवर्सल कैंडल स्टिक बनना चाहिए, बुलिश एंगल्फिंग बनना चाहिए, हैमर बनना चाहिए या इन्वर्टेड हैमर बनना चाहिए। बुलिश एंगल्फिंग जो है एवरेज होना चाहिए, ये बड़ा था ऐसा हम ट्रेड नहीं करेंगे, एवरेज होना चाहिए, इससे छोटा होना चाहिए। तो ये बनने के बाद नेक्स्ट कैंडल के लिए हम अप का कॉल लेंगे। तो ये था आज का बाइनरी ऑप्शन का बेस्ट स्ट्रेटेजी keltner channel पर। तो ये था आज का वीडियो। ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।